तो ये घुट में बनाई है रेसिपी जो बहुत ही चेस्टी बना एग है और इसे आप अपने घर में बनाकर जरूर ट्रॉइ करें तो चलिए देखते हैं इसे कैसे बनाएं और से बनाने में किनखी चीजों की जरूरत है तो चलिए रेसिपिस शुरू करते हैं तो इसको बनाने के लिए हमने लिया है नीम्बू जिसे हमने बीच से काट लिया है तो चलिए बनाना शुरू करते हैं अब हमने जाड लिया है अब हम इस पर नीम्बू परस को एड़ करेंगे प्राट करेंगे पोटीन, प्राट करेंगे शुगर, अब हम इसे प्राट करेंगे वन टी स्पून गोलगी पाउडर, चीनी आप अपने हिसाब से कम्या जादा कर सकते हैं, अब हम इसे प्राट करेंगे पानी, अब हम इसे ग्रोइंट कर लेंगे, अब हम इसे प्राट करेंगे, अब हम इसे ड्रोइंगे, अब हमने एक बाउल लिया है और इसके ऊपर एक इस टेनर रखा है अब हम इसे चान लेंगे अब हम इसे चान लेंगे अब हम इससे जो एक्स्ट्रा बचकिया है इसे फिक देंगे तो ये देखिए ये रेडी हो चुका है अब हम इसे सर्फ करेंगे यह देखिए शेलबत रेस्पी बनकर रेड़ी है यह सेहत के लिए बहुत फाइदेमंद है इसलिए आप इसे जरूर ट्राइ करें और एक टेस्टी भी बहुत ही ज्यादा लगता है अगर आपको मारी वेटर परसंदाई तो इसे लाइक एन शेयर जरूर करें और कमेंट्स कर के जरूर बता थेंग्यू